मामला गौवर्दन थानी के अंतगत पेठा गाउं का है जहां शादी में बाहरी लोगों का मजाक करना घरवालों को काफी महंगा साबित हुआ हम आपको बताते चलें कि शादी में गाउं के ही अराजक तत्त के द्वारा महिलाओं को देखकर उनके व्यंग किये जा रहे थे जिसका विरोध घर के लोगों ने किया तो इस बात से वे लोग गुस्सा होगे इस पर उन्होंने अपने परिवार के जनों को फोन करके बुला परिवार के लोगों को लाठी डंडों से घायल कर दिया इसकी जानकारी देते हुए पीडित ने मीडिया को बताया कि वह लोग बड़े दबंग लोग है आए देन इस प्रकार की घट्टाओं को अंजाम देते हैं उनके द्वारा हमारे परिवार के पिताजी वह महिलाओं क को लाठी डंडों से घायल कर दिया है वहीं घर में भी आग लगा दी गई हैं पीडित परिवार ने इसकी सूचना पॉलिस को दे दी सूचना पर पहुंची पुलस ने घायलों को सामुदाय केंदर पहुंचाया सामुदाय केंध पर प्रात्मी को चार के दौरान मधूरा जिला स्पताल ग्राइफर कर दिया गया जैसा कि अभी अपने स्वामदाइक सस्किंद प्रेक जगड़े का मेटर आया है उसमें क्या कुछ रहा और कितनी विक्तियों के चोट लगी है उसमें देगे करिब पॉने एक बजी मेंटर आया है में पास पैठे गाउं से जिसमें चार लोगों को चोट आई है तो जिनका हमने यहां पर मेडिकल किया हुआ है और हमने सारी फरस्टेट वगर भी दी है तो जिसमें एक महिला है और तीन पुरुष है तो उसमें दो जो हैं दो प क्या नाम है अपका नाम डाल जब कर रहे तो उन्हों कर दिया और साले डंक से तोल ले हो जंगल और में रहते हैं यह उसके बाद मैंने फिर फौन किया भी अशुआ में अइसे शवात है वह इंक ऐसे बुला दिया है आदमी वां ठीक है मैं अभी आ रहो हूं हम मैं भाई यह लेने आएगा हूं मैं भाई यह लेकर पहुंचों तुरंत इतनी देर में पिताजी पे और मेरी घरवाली पे भावी पे सब पर हाथ छोड़ा लाठी दें डंडे दिये मोमे के खून देगी यह विचारी दाथ पा अच्छा इसकी सूचना आपने पुलिस को दिये है जी सर पुलिस को सूचना दिती सर पुलिस मोंके पर पहुंची थी पाज में पहुंची है पहुंची है आडाइन भारत के लिए मतुरा से दिपक शर्मा की रिपोर्ट है